नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल मनुवारी 1920 में और रोज की तरह मैं मनुवाजिर हूँ आपका सपनों की समस्याओं का हल लेकर दोस्तों सपनों के इस सेरीज में आज हम बात करने वाले हैं कि सपने में ये कोई व्यक्त भैस के बच्चे को दे में पड़वा देखा है तो इस सपने को देखने का मतलब क्या होता है ये जान लेते हैं दोस्तों भैस चो है एक दुधारू बसू है और यह हम लोग अपने आसपास कहीं न कहीं देखते रहते हैं और दैनिक जीवन में इनको कहीं न कहीं हमारी आपकी सबकी भैट होई ही तो मित्रुत जो चीजे हम लोग अपने देनिक जीवन में देखते हैं कभी कभी वो हमको सपने के माध्यम से भी दिखाई पर जाती है दोस्तों ये किसी भी विवक्त ने चाहे वो इस्त्री हो या पुरुस सपने में भैस के बच्चे को देखा है तो भारती सपने विवक्त ने कहता है कि है सपना देखना देखने वाले विवक्त के लिए सुब होता है दोस्तों सपने में भैस के बच्चे को देखना कोई असुब सपन नहीं होता है इसमें सपने में भवंच के बच्चे को देखने के बांद घबराना भी बिलकुल नहीं चाहिए और आप इसी तरीकिंगा कुई नकार अत्मत विचार इस सपने को लेकर आपके मन में नहीं आना चाहिए क्योंकि दोस्तों भारती सुपने विज्ञान में इसा बताया गया है कि सपने में जिस भी विक्त ने भाइस के बच्छी को देखा है तो यहाँ सपना इस बात के तरफ हिसारा करता है कि निकट भविस में आपको कोई बड़ा धनलाब हो सकता है कि आपको आर्थिक दोर पर काफिर फाइदा होने वाला है आपको कहीं से कोई फसा हुआ यह रिद्धण है तो वो आपको वपस मिल सकता है य美味 कहीं पर कोई नोकरी कल रहे हैं तो उसमें आपका प्रमोशन हो सकता है और यह यह यदि आप वियपारी हैं तो उसमें आपके हाथ कोई बड़ा मुनाफार लग सकता है तो दोस्तों सपने में भैस के बच्चे को देखना आपके लिए कताई बुरा नहीं होता है इसलिए किसी भी तरीके का कोई निगेटिव इजार आपको अपने मन में नहीं लाना चाहिए तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे दोरा धीके जानकारी पसंदाई होगी और आप हमारे इस वीडियो को लाइक अवस करेंगे और यह दिया आप हमारे यूटूब चैनल पर नहीं है तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिए जिससे कि भवी समी आने वाले वीडियो की नोटिफिकिशन सीगरी आप तक पहुंश के और मित्रों इस आपके मन में कोई और पस्न है आप किसी ने सपने का मतलब दना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बाक्स में लिख वेजिए हम आपके दोरा कियेगे किशन का उत्तर भी सीगरी देंगे जैसी राध है मित्रों इस और आप सब का ल्याड़ करें